जल्द ही मैं तुम्हें एहसास दिलाऊंगा कि हार क्या होती है, लाचार होना क्या होता है, अच्छाई कैसे दम तोड़ती है।
कार्नेज की कैद से krrish बचाएगा सभी बच्चों को। नाइटमेयर की होगी एंट्री, कांग पर नहीं होगा krrish के वॉर का असर। ईगो मार्वल यूनिवर्स का सबसे खतरनाक विलन है, जो कि मोस्ट इंटेलिजेंट बिन से मिलकर बना है। ईगो थोन्स को भी पीछे छोड़ सकता है। मार्वल यूनिवर्स में ईगो की entry Thor hashtag one three two में हुई थी। krrish 4 मूवी में ईगो दुनिया में तहलका मचाने आएगा। ईगो का मकसद होगा पूरे वर्ल्ड को अपने अंदर समाना, लेकिन krrish ईगो को उसके इस प्लान में कामयाब होने नहीं देगा। krrish 4 मूवी में krrish पहले ईगो की सभी पावर्स के बारे में जानेगा और उसके बाद देखेगा किस तरह से वो ईगो को मार सकता है। और एंड में krrish को पता चलेगा कि अगर ईगो को मारना है तो krrish को ईगो का ब्रेन डिस्ट्रॉय करना होगा और मूवी के एंड में krrish ईगो का ब्रेन डिस्ट्रॉय कर देगा। कार्नेज मार्वल यूनिवर्स का सबसे खतरनाक विलन है, जिसकी स्पाइडरमैन की प्रजाति से बिल्कुल भी नहीं बनती। krrish 4 मूवी में एक सीन दिखाया जाएगा जब एक स्कूल के सभी बच्चे स्पाइडरमैन की यूनिफॉर्म पहनकर स्कूल के एनुअल फंक्शन में पार्टिसिपेट करने के लिए जाएंगे। तभी वहां कार्नेज की एंट्री होगी और कार्नेज उन सभी बच्चों को अपनी कैद में फंसा लेगा। सभी बच्चे जोर जोर से krrish को आवाज लगाएंगे, तब krrish की एंट्री होगी और krrish सभी बच्चों को कार्नेज की कैद से बचाएगा। नाइटमेयर मार्वल यूनिवर्स का विलन है और ये रात के समय में ही लोगों पर वार करता है। मार्वल यूनिवर्स नाइटमेयर को टेल्स हैशटैग 110 में दिखाया गया था। krrish 4 में भी नाइटमेयर लोगों को रात के समय में परेशान करेगा, क्योंकि जब लोग रात को सपने देखेंगे तो उस समय नाइटमेयर की शक्तियां और भी बढ़ जाती है। मूवी में नाइटमेयर लोगों को कैद करके उन्हें सोने का आदेश देगा। अगर कोई उसकी बात मानकर ना सोए तो वो उन्हें डरा धमका कर मारना पीटना शुरू कर देगा। krrish 4 में krrish नाइटमेयर को पकड़ने का प्रयास करेगा। कांग मार्वल यूनिवर्स का एक सरदार था जिसकी अवेंजर्स के साथ दुश्मनी थी। कांग को उसके हिस्से की पावर से नहीं मिली थी, जिस कारण से कांग काफी गुस्सा हो जाता है और धरती पर आक्रोश दिखाना शुरू कर देता है। धरती को बचाने के लिए krrish कांग पर वार करता है, लेकिन कांग पर krrish के वार का कोई असर नहीं होता। वेल, आपको इस फिल्म का कितना इंतजार है, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं।